तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं whatsapp के पांच नए फीचर के बारे में जो कि अभी कुछ टाइम पहले ही रोल आउट किए गए हैं, या बोल सकते हैं कुछ टाइम पहले इसको लॉन्च किया गया है। दोस्तों ये नए फीचर्स या बोल सकते हैं ये नए अपडेट्स आपको कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज़ करना है, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले बता दूँ, अगर आपको ये whatsapp के नए फीचर आपके मोबाइल में नहीं दिखे तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपने whatsapp को कर लेना है अपडेट। जब तक कि आप अपने whatsapp को अपडेट नहीं करेंगे तो आपको नए फीचर नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने whatsapp को प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लेना है। उसके बाद आपको जो मैं फीचर्स बताऊँगा आगे, आप उनको वहाँ पर देखेंगे तो उसमें से कुछ आपको मिल जाएंगे, कुछ के लिए आपको थोड़ा वेट करना रहेगा। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल sa tech में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp के पांच नए अपडेट के बारे में। दोस्तों आपको मैं चलता हूँ यहाँ पर अपने whatsapp को, जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया, आपको अपने प्ले स्टोर में जाकर अपने whatsapp को पहले तो अपडेट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आ गया हूँ अपनी चैट पर। दोस्तों सबसे पहले मैं फीचर बताने वाला हूँ व्यू वंस के बारे में। दोस्तों व्यू वंस होता क्या है, जैसा कि आप समझ रहे हैं नाम व्यू वंस, जो भी अगर आप फोटो या वीडियो को व्यू वंस लगा के भेज देंगे तो जैसे कि वो एक बार देख लेगा, वो दोबारा उस फोटो या वीडियो को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। वो होता है व्यू वंस। उसको कैसे एक्टिव कैसे भेजना है, तो उसके लिए आपको किसी भी चैट पे जाना है। चैट पे जाने के बाद आपको यहाँ पर अपने कैमरे वाले आइकन पे क्लिक कर लेना है और आपको अपनी कोई सी भी एक फ़ोटो को यहाँ पर चूज़ कर लेना है। लाइक मैंने अपने यहाँ पर एक फ़ोटो को चूज़ कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर फोटो को चूज़ करूँगा तो आपको आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, यह आपके सेंड के बटन के सामने। वहाँ पर आप देखेंगे, मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको, आप देखेंगे यहाँ पर वन बना हुआ आपको दिख रहा होगा, ये आपको दिख रहा है। आपको उस पर इसको इनेबल कर देना। जैसे ही आप इसको इनेबल करेंगे तो आपको वहाँ पर ऊपर भी मिल जाएगा। और अब अगर आप यहाँ पर इस फोटो को सेंड करेंगे तो आप देखेंगे आपकी फ़ोटो एक इस रूप में अलग से जा रही होगी और जब भी कोई इसको एक्सेस करेगा तो एक बार ही एक्सेस कर पाएगा। वो भी दिखाता हूँ, मैंने ये अपने यहाँ पर दूसरे नंबर पर भेजा है। तो मैं अपना यहाँ पर बिजनेस खोल लेता हूँ। आप देखेंगे मैंने यहाँ पर अपना बिजनेस अकाउंट खोल लिया है और आप यहाँ देखेंगे जैसे कि मैं इस फोटो पे क्लिक करा, एक बार ये डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद मैंने यहाँ पर इसको ओपन करके यहाँ पर देख लिया और जब मैं बैक आऊँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको ओपन का ऑप्शन मिल जाएगा और मैं दोबारा इसको एक्सेस नहीं कर पाऊँगा। तो सबसे पहला फीचर यही है व्यू वंस का, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। आप यहाँ पर फोटो या वीडियो किसी को भी व्यू वंस करके भेज सकते हैं दोस्तों। उसके बाद जो मैं सेकंड फीचर बताने वाला हूँ वो भी बहुत कमाल का फीचर है, वो है फ़ोटोज़ को लेके। दोस्तों अगर आप अपने अपने मोबाइल में कभी किसी को फ़ोटो शेयर करी होंगी तो आपको अगर अपनी फ़ोटोज़ को अच्छी क्वालिटी में सेंड करना होता तो आपको डॉक्यूमेंट्स में सेंड करना होता होगा, जैसा कि मैंने यहाँ पर आप देख रहे होंगे डॉक्यूमेंट्स में भेजा है। बट अगर आपको अब एक ऑप्शन मिल रहा है whatsapp के अंदर, वहाँ पर क्या होगा, आप अब कोई फ़ोटो को भी अच्छी क्वालिटी में भेज सकते हैं, वो भी whatsapp से, वो भी कोई आपको कुछ भी अलग से सेटिंग या बोल सकते हैं अलग से आपको डॉक्यूमेंट्स में भेजने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो, तो इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ से बैक आना है। बैक आने का जाना है आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स में, यहाँ जाना है अपनी सेटिंग पे, यहाँ जाना है आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर स्टोरेज एंड डेटा वाले ऑप्शन पे। यहाँ सबसे नीचे जाएंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोटो अपलोड क्वालिटी, आपको इसको बेस्ट डेटा ये आपको मिल रही होगी। अगर आप बेस्ट पे कर लेंगे तो कोई भी आपके मोबाइल में नेटवर्क हो तो बेस्ट क्वालिटी में जाएगी, अगर डेटा सेवर में कर लेंगे तो लो क्वालिटी में जाने वाली है। तो आप अगर ऑटो में सेट कर देंगे तो ऑटोमेटिक whatsapp डिसाइड करके अपनी आपकी फ़ोटोज़ को अच्छी क्वालिटी में भेज देगा। तो ये लेटेस्ट फीचर आया जिससे कि अगर अपने मोबाइल में कोई फ़ोटोज़ भेजेंगे तो काफ़ी हद तक आपकी जो फ़ोटोज़ जाएंगी बहुत ही अच्छी क्वालिटी में जाने वाली है, आपको डॉक्यूमेंट्स पे उसको कन्वर्ट करने की भेजने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है सेकंड फीचर दोस्तों। उसके बाद मैं आपको जो थर्ड बताने वाला हूँ वो है स्टिकर्स को लेके। दोस्तों यहाँ पर क्या होता था, जब भी अगर आप अपने मोबाइल में जब भी अगर आप अपने whatsapp पे किसी को कोई स्टिकर सेंड करना होता था तो पहले क्या रहता था आपके पास, पहले आपके पास स्टिकर मिलते थे जो कि सिंपल होते थे, उसमें कोई एनिमेशन नहीं होते थे, सिंपल की सिंपल एक फ़ोटोज़ के रूप में ही जाते थे। बट अगर आपने अभी देखा होगा कुछ टाइम पहले, अगर आपको नहीं पता, अब यहाँ पर एक नया अपडेट आ गया, अब यहाँ पर आप स्टिकर सेंड कर सकते हैं वो भी एनिमेशन के रूप में। अब उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको, यहाँ प्लस वाले आइकन पे, प्लस वाले आइकन पे जाएंगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे स्टिकर्स मिल जाएंगे। आप देखेंगे सभी एनिमेटिक्स होंगे, निन्यानवे परसेंट या बोल सकते हैं नब्बे परसेंट यहाँ पर जितने भी स्टिकर जो लेटेस्ट होंगे सब आपको यहाँ पर एनिमेशन मिलने वाले हैं। आपको क्या करना है, देख रहे होंगे जैसे कि आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। एक बार आपको डाउनलोड करना होगा, उसके बाद आप इजीली कहीं भी उसको एक्सेस कर पाएंगे। तो मैंने यहाँ पर ये डाउनलोड कर लिया, ये डाउनलोड हो रहा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों डाउनलोड हो गया। अगर मैं यहाँ पर किसी को मैसेज करूँगा तो आप ये एनिमेशन में जाना वाला है। इसको भेजना कैसे है उसके लिए मेरे को जाना है यहाँ पर, यहाँ पर आऊँगा, आप देखेंगे ये मिल गया। मैं किसी को भी कुछ भी भेजूँगा तो ये एनिमेटेड जाने वाले हैं। जैसे एक मैंने और डाउनलोड करके रखा है तो ये एनिमेटेड यहाँ पर ये सब चीज़ें जाने वाली हैं। तो ये लेटेस्ट अपडेट में आया है। पहले आप स्टिकर्स को ऐसे नहीं भेज सकते थे एनिमेशन में, अब आपको यहाँ पर एनिमेशन का ऑप्शन दे दिया गया है दोस्तों। दोस्तों जो फोर्थ बताने वाला हूँ वो है लार्ज लिंक शेयरिंग प्रीव्यू। मतलब कि अगर आप किसी लिंक को अपने whatsapp पे शेयर करते हैं किसी बंदे को तो उसका जो प्रीव्यू है पहले बहुत छोटा आता था, अब वहाँ पर आपको प्रीव्यू अच्छा खासा बड़ा दिखने वाला है। कैसे, तो मैं आपको बताता हूँ। मैं यहाँ पर अपनी कोई सी भी एक वीडियो का लिंक उठा लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपने लिंक को कॉपी कर लिया है। अब मैं यहाँ पर लिंक को यहाँ पर पेस्ट करूँगा। पेस्ट करने के बाद मैं यहाँ पर सेंड करूँगा तो आप देखेंगे जो उसका प्रीव्यू आएगा बड़ा आने वाला, जो कि पहले छोटा आता था, अब उसका प्रीव्यू आपको अच्छा खासा वहाँ पर लार्ज दिखने वाला है। अब मैं यहाँ पर सेंड कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं जो उसका प्रीव्यू आया है पहले से लार्ज आया है। पहले अगर आपने देखा होगा, मैं यहाँ पर और भी दिखा दूँ, मैंने यहाँ पहले भी भेजे होंगे, तो ये प्रीव्यू आपको यहाँ पर लार्ज दिखने वाला है। आप देख रहे होंगे ये यहाँ पर प्रीव्यू लार्ज दिखने वाला है। अगर मैं इसको यही दोबारा आपको सेंड करके दिखा दूँ तो आप देखेंगे ये नेट की स्पीड के हिसाब से वर्क करता है। अगर आपकी नेट की स्पीड अच्छी होगी तो ईजीली फटाक से ढूंढ लेगा, नहीं तो वो टाइम लगाता है। आप देख रहे होंगे अब ये आ चुकी है। अब मैं यहाँ पर फ़ोटो सेंड कर रहा हूँ तो आप देख रहे होंगे जो उसका प्रीव्यू है अच्छा खासा यहाँ पर लार्ज प्रीव्यू आपको दिख रहा होगा। तो यही फोर्थ अपडेट था, या बोल सकते हैं फोर्थ लेटेस्ट नया फीचर था। उसके बाद दोस्तों मैं फिफ्थ फीचर बताने वाला हूँ, वो है स्टिकर्स को ही लेके।
यहाँ पर होता क्या दोस्तों, पहले अगर आपको यहाँ पर कोई स्टिकर भेजना होता था तो आपको यहाँ पर सर्च मतलब ढूंढना पड़ता था एक एक करके, यार यार लाफिंग वाला कहाँ मिलेगा, मैं लाफ कैसे भेजूंगा। बट आपको एक नया ऑप्शन मिल गया है whatsapp स्टिकर में, वहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। तो आपको सिंपली जाना है यहाँ पर स्टिकर वाले ऑप्शन पर, यहाँ सर्च पर जाएंगे तो अगर आपको किसी को हेलो भेजना है तो हेलो से रिलेटेड जो भी होंगे वो आपको दिखा देगा, या हा हा करोगे तो उससे रिलेटेड जो भी होंगे आपको बता देगा। ये देख रहे हैं यहाँ हा आ गया, आपको सिंपल टैप करेंगे तो आप वहाँ से ईजिली भेज पाएंगे, यहाँ पर सर्च कर पाएंगे स्टिकर। तो ये था फिफ्थ वाला। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए, अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।